नमस्कार दोस्तों, Rail Path चैनल पे फिर से एक नए वीडियो के साथ आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त प्रवीण सर और आज डिस्कस करेंगे हाल ही में हुए यानी 5 नवंबर 2022 को जयपुर डिवीज़न में JE PWAY का जो एग्ज़ाम हुआ था उसी के सेकंड पेपर के बारे में। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर ले, क्योंकि इस चैनल पे JE PWAY related regular question बनते रहता है। और अगर आप JE PWAY की तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देख के आप तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं अब क्वेश्चन के ऊपर लेकर चलता हूँ। छोटी अवधि के कामों के लिए जब ट्रेन को कार्यस्थल पर रुकना होता है तब हाथ के संकेतकों को डैश डैश और डैश पर प्रदर्शित किया जाएगा बीजी मामले में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 30 मीटर, 600 मीटर और 1200 मीटर। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। टीपी एंड टीजी का सबसे नीचे का हिस्सा होना चाहिए रेल लेवल से। तो रेल लेवल से कितना होना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा 1.65, यानी आंसर सी हो जाएगा। मानव युक्त लेवल क्रॉसिंग के लिए एडियन के निरीक्षण का कार्यक्रम है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा छः महीने में एक बार, यानी आंसर डी हो जाएगा। गर्मियों के दौरान एल डब्ल्यू आर ट्रैक पर गिट्टी की कमी हो सकती है। तो गिट्टी की कमी से क्या हो सकती है? तो इसका आंसर हो जाएगा बकलिंग, यानी आंसर बी हो जाएगा। पीडब्ल्यूआई प्रभारी को डैश एक बार ट्रेन से नाइट पेट्रोलिंग करने की जांच करनी चाहिए। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा एक महीना में एक बार, यानी आंसर बी हो जाएगा। डेटोनेटर रखने वाले ध्वजावाहक को कम से कम कितना दूरी पर खुद को तैनात करना चाहिए डेटोनेटरों की जगह से डैश मीटर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 45 मीटर, यानी आंसर बी हो जाएगा। सीटी संकेतकों की दूरी पर प्रदान किया जाना चाहिए डैश मीटर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 600 मीटर, यानी आंसर सी हो जाएगा। ट्रॉलियों का सुरक्षा के साथ एच एस हैंड की आवश्यकता तभी होती है जब दृश्यता कम हो डैश मीटर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1200 मीटर, यानी आंसर ए हो जाएगा।
गर्म मौसम में पेट्रोल मैन की बीट होनी चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सिंगल लाइन ट्रैक पर दो किलोमीटर, यानी आंसर ए हो जाएगा। रात में गेटमैन को डैश नोज हाथ संकेतक लैंप जलाना चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? दो, यानी आंसर ए हो जाएगा। गेट पोस्ट से हाइट गेज डैश मीटर की न्यूनतम दूरी पर स्थित होना चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आठ मीटर, यानी आंसर बी हो जाएगा। बीजी पर थ्री डेटोनेटर को खतरे के स्थान से कितनी दूरी तय की जानी चाहिए, तो कितना दूरी पे होना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा बारह सौ मीटर, यानी आंसर डी हो जाएगा। मानसून के दौरान सामान्य रूप से गश्त किए जाने वाले वर्गों को डैश द्वारा पहचाना और सूचित किया जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सीनियर डीएन और डीएन के द्वारा, इसका आंसर सी हो जाएगा। एलडब्ल्यूआर ट्रैक में फ्रैक्चर की आपातकालीन मरम्मत के बाद पहली ट्रेन की गति से गुजरना पड़ता है, तो इसका आंसर हो जाएगा स्टॉप डेड और 10 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी आंसर इसका ए हो जाएगा। पीडब्ल्यूआई को डैश में एक बार सभी पेट्रोल मैन और वॉचमैन के उपकरण की जांच करनी चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा एक महीना, यानी आंसर ए हो जाएगा। ओएमएस उपकरण मापता है, तो ओएमएस क्या मापता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा राइड इंडेक्स, यानी आंसर ए हो जाएगा। बीजी उच्च गति मार्गों पर ट्रैक गुणवत्ता मूल्यांकन के लिए एक्सेलेरेशन पिक निम्नलिखित से अधिक पर लिया जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा zero point one five G, यानी आंसर बी हो जाएगा। एक पेट्रोल मैन द्वारा एक दिन में तय की गई अधिकतम दूरी सामान्य रूप से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा बीस किलोमीटर, यानी आंसर डी हो जाएगा। टीआरसी उपकरण मापता है, तो टीआरसी क्या मापता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा टी क्यू आई, यानी आंसर सी हो जाएगा, ट्रैक क्वालिटी इंडेक्स, यानी सी आंसर हो जाएगा। डबल लाइन सेक्शन पर मानव युक्त नियंत्रण रेखा पर उपलब्ध कराए जाने वाले उपकरण, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दो नंबर लाल और एक नंबर ग्रीन झंडे, यानी आंसर इसका ए हो जाएगा।
समपारों के मामले में हाइट गेज की न्यूनतम दूरी क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा हाइट गेज गेट पोस्ट से कम से कम आठ मीटर की दूरी पर स्थित होना चाहिए, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। स्पेशल और ए श्रेणी के प्रत्येक गेट पोस्ट के साथ ट्रैक के समानांतर फेसिंग की न्यूनतम लंबाई क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दस मीटर, यानी आंसर इसका बी हो जाएगा। सीआरएस का पूर्ण रूप क्या है? सीआरएस का पूर्ण रूप हो जाएगा कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी, यानी रेलवे सुरक्षा आयुक्त। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। सी क्लास समपार फाटकों पर सड़क की ढाल क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा one in fifteen C class level crossing gate पर प्रदान किया गया ग्रेडियंट। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। मानव रहित समपार के रास्ते पर स्पीड ब्रेकरों की दूरी कितनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा गेट से 20 मीटर की दूरी पर स्पीड ब्रेकर लगाए गए हैं, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। 130 के एम पी एच की अनुभागीय गति में टीआरसी की आवृत्ति क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दो महीने में एक बार, यानी आंसर इसका ए हो जाएगा। 100 किलोमीटर प्रति घंटे से ऊपर ओ एम एस रिकॉर्डिंग की आवृत्ति क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा एक महीने में एक बार, यानी आंसर इसका डी हो जाएगा। टीआरसी की विस्तार सीट में टू स्टार डैश से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आवश्यक नियोजित रखरखाव, यानी कि रिक्वायर्ड प्लान मेंटेनेंस, यानी आंसर इसका बी हो जाएगा। ओ एम एस दो हज़ार द्वारा कौन से पैरामीटर दर्ज किए गए हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ओ एम एस लंबवत त्वरण रिकॉर्ड करता है, ओ एम एस पार्श्व त्वरण रिकॉर्ड करता है और O M S ride index भी रिकॉर्ड करता है। इनमें से सभी इसका आंसर हो जाएगा, यानी आंसर डी हो जाएगा।
बावन किलोग्राम रेल और पीएससी स्लीपर के साथ एलडब्ल्यूआर के लिए गर्म मौसम गश्त कब शुरू की जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा जब रेल तापमान T D plus twenty five Celsius से अधिक हो जाता है, यानी आंसर इसका ए हो जाएगा। ग्रुप ए राजधानी शताब्दी मार्गों में ओएमएस रिकॉर्डिंग के दौरान अधिकतम वैल्यू क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट वन फाइव, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। चेक रेल तय नहीं होने पर लेवल क्रॉसिंग पर गति प्रतिबंध, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा तीस किलोमीटर प्रति घंटा, यानी आंसर इसका बी हो जाएगा। अगर चेक रेल नहीं लगा हुआ है तो तीस किलोमीटर प्रति घंटा लगाना चाहिए एलसी गेट पे। ट्रैक के सेंटर से गेट लॉज की न्यूनतम दूरी क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा छः मीटर, यानी आंसर इसका ए हो जाएगा। स्पेशल श्रेणी एलसी से गुजरने वाला यातायात डैश टीबीयू से ज़्यादा होना चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पचास हज़ार से ऊपर, यानी आंसर इसका डी हो जाएगा। गैंगमेट को डैश में एक बार कीमन की गश्त करनी होती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सप्ताह में एक बार, यानी आंसर इसका बी हो जाएगा। कंसोलिडेशन के लिए किस मशीन का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा डीटीएस का, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। दो राउंड गश्त के बीच मानसून गश्ती आदमी को कितना आराम दिया जा सकता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा तीस मिनट, यानी आंसर सी हो जाएगा। मानसून गश्ती चार्ट किसके द्वारा तैयार किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा डीएन के द्वारा, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। ठंड का मौसम गश्ती आदमी की बीट एकल लाइन में, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पाँच किलोमीटर, यानी आंसर इसका बी हो जाएगा। मानसून गश्ती दल द्वारा एक दिन में तय की गई अधिकतम दूरी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। सौ मीटर या उससे अधिक के मुख्य स्पैन वाले पुलों पर ट्रॉली रिफ्यूजेस की अधिकतम दूरी क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ट्रॉली रिफ्यूजेस प्रत्येक पियर पर, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। डेटोनेटर का सामान्य लाइफ है, तो डेटोनेटर का सामान्य लाइफ क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच साल, यानी आंसर इसका ए हो जाएगा। कार्यस्थल से रखा स्टॉप बोर्ड की दूरी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा तीस मीटर, यानी इसका आंसर।
क्या है बैनर झंडा? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बैनर झंडा क्या है? तो एक अस्थायी स्टॉप सिग्नल है, तो यानी इसका आंसर ये हो जाएगा। कार्यस्थल से बीजी पर टीजी बोर्ड लगाने की दूरी, तो टीजी बोर्ड लगाने की दूरी क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सबसे लंबी मालगाड़ी की लंबाई, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। एक ही लाइन पर चलने वाली दो मोटर ट्रॉलियां के बीच न्यूनतम दूरी बनाए रखी जानी चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 180 मीटर, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। एक कार्य जो सूर्योदय के दिन शुरू होता है लेकिन उस दिन के सूर्यास्त तक समाप्त नहीं होता है, उसे क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा लंबी अवधि का काम, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। भारतीय रेलवे द्वारा उपयोग किए जाने वाले संक्रमण वक्र का आकार क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा क्यूबिक पैराबोला, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। पीला प्रकाश हाथ संकेत इंगित करता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सावधानी से आगे बढ़े, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। भारतीय रेलवे बोर्ड के अनुसार कोई भी डायमंड क्रॉसिंग प्लेटर नहीं होना चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा one in eight and half, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। अस्थायी तरीके से गिट्टी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा स्लीपरों के गठन के लिए स्थानांतरण लोड, ट्रैक के लिए एक लोचदार बेड प्रदान करता है और ट्रैक की एक जल निकासी प्रदान करता है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, यानी आंसर इसका डी है। डायमंड क्रॉसिंग में नोच की संख्या क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा चार, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। आंतरिक रेल के भीतरी तरफ चेक रेल प्रदान की जाती है यदि बीजी वक्र की तीक्ष्णता से अधिक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आठ डिग्री, यानी आंसर इसका डी हो जाएगा। रेलखंड पहली बार भारतीय रेलवे पर डिजाइन किया गया था क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा डबल हेडेड, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। विंग रेल प्रदान की जाती है, तो विंग रेल कब प्रदान की जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा क्रॉसिंग में, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा।
स्विच एंगल के बीच का एंगल है, स्विच एंगल के बीच का एंगल क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा स्टॉक रेल और टंक रेल का गेज फेस, इसका आंसर ए हो जाएगा। साधारण रेल से बने होते हैं, तो साधारण रेल से क्या बने होते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा उच्च कार्बन स्टील, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। रेल द्वारा नामित किया गया है इसके, तो इसके क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा वजन प्रति यूनिट लंबाई, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। अधिकतम रेल का वियर कहाँ ज़्यादा होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा शार्प कर्व पर, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। क्रीप क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा रेल का अनुदैर्ध्य संचलन, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। स्ट्रेचर बार प्रदान की जाती है, तो स्ट्रेचर बार किस लिए प्रदान की जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सटीक दूरी पर दो टंक रेल बनाए रखने के लिए, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। एटी वेल्ड के एसकेबी प्रकार के लिए गैप डैश एम एम है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा twenty five plus minus one, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। टैम्पिंग मशीनों में मुख्य कार्य क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा अलाइनमेंट को सुधारना, अनुदैर्ध्य को सुधारना और स्लीपर के तहत पैकिंग, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। एक दिन में तय की गई अधिकतम दूरी एक गश्ती दल सामान्य रूप से अधिक नहीं होना चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बीस किलोमीटर, यानी आंसर इसका डी हो जाएगा। एक बार में तीन स्लीपर पैकिंग करने वाली मशीन डैश है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा टैम्पिंग एक्सप्रेस, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। आमतौर पर बीसीएम काम करने में मशीन डैश एम एम की चौड़ाई के लिए गिट्टी को स्क्रीन कर सकती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा इकतालीस सौ एम एम, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। बीजीपीएससी स्लीपर ट्रैक को 50 एम एम तक उठाए जाने पर टीटीएम द्वारा प्रति स्लीपर डैश सम्मिलन की संख्या दी जाती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दो स्लीपर, यानी आंसर इसका बी हो जाएगा। गिट्टी की प्रोफाइल और विवरण डैश मशीन द्वारा किया जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा बी आर एम, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा।
गैप सर्वेक्षण डैश में एक बार आयोजित किया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा एक वर्ष में एक बार, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। 100 मीटर त्रिज्या B G S W R track का नियमित रखरखाव किसी भी प्रतिबंध के बिना किया जा सकता है जब रेल का तापमान डैश डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा T M plus twenty five, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। एस डब्ल्यू आर को कम त्रिज्या वाले घुमावदार P S C sleeper track पर नहीं बिछाया जाएगा डैश मीटर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 440 मीटर, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। टर्न आउट नवीकरण के लिए किस मशीन का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा टी ट्वेंटी एट, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। टर्मिनेशन इंडिकेटर रेल स्तर से डैश मीटर की ऊंचाई पर लगाया जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स फाइव, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। लंबी अवधि के कार्य में प्रयुक्त स्टॉप इंडिकेटर का आकार क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा चौदह सौ गुने चार सौ, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। कौन सी मशीन रिलेइंग मशीन नहीं है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा यूटीबी, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। ऑसिलोग्राफ राजधानी मार्ग की आवृत्ति, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा चार महीने में एक बार, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। आर ए डब्ल्यू का अर्थ क्या है? तो आर ए डब्ल्यू का अर्थ क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा रेलवे अफेक्टिंग वर्क, यानी इसका आंसर रेलवे कार्यों को प्रभावित कर रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। रेल नवीकरण डैश संचरण के साथ किया जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा लाइन ब्लॉक, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। रेल जोड़ों का लुब्रिकेशन का काम डैश के तहत आता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा लघु अवधि का कार्य, यानी इसका आंसर ये हो जाएगा। इलेक्ट्रोड के डैश कौन से टाइप का उपयोग कर्व्ड स्विच के पुनर्निर्माण के लिए किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा एच थ्री और एच थ्री ए, यानी इसका आंसर ए और बी दोनों हो जाएगा, इसका आंसर सी हो जाएगा। एडीएन को एक बार ट्रेन से रात में गश्त की जांच करनी चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा एक महीने में एक बार, कम से कम एक महीने में एक बार, इसका आंसर बी हो जाएगा। बीजी कर्व की अधिकतम डिग्री डैश है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दस डिग्री, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। पुल को डैश पुल के रूप में वर्गीकृत किया जाता है जब कुल रैखिक जलमार्ग 350 मीटर होता है, तो इसको बोलते हैं इम्पोर्टेंट ब्रिज, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। एल डब्ल्यू आर ट्रैक पर गिट्टी कुशन की न्यूनतम गहराई रखी जाती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 250 एम एम, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। जी एफ एन के लिए संक्षिप्त है, तो जी एफ एन के लिए संक्षिप्त क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ग्लास फीट नायलॉन लाइनर, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। प्रति किलोमीटर 1660 स्लीपर घनत्व के लिए बीजी जल संसाधन ट्रैक से ट्रैक के केंद्र रिक्ति प्रदान की जाएगी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 60 सेंटीमीटर, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। गति सूचक बोर्ड कार्यस्थल से डैश मीटर पर प्रदान किया जाता है जब एक गति प्रतिबंध लागू है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 30 मीटर, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। फिश प्लेट ज्वाइंट पर स्टैंडर्ड गैप क्या होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा छः एम एम, यानी आंसर इसका बी हो जाएगा। सुपर एलिवेशन प्रदान करने का कारण क्या होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सेंट्रीफ्यूगल बल के प्रभाव को बेअसर करने के लिए, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। बीजी पर एल डब्ल्यू आर के लिए किन रेल खंडों की अनुमति है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सिक्सटी के जी, फिफ्टी टू के जी और नाइन्टी आर, ये सभी हो जाएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा। ओ एम एस दो हज़ार द्वारा कौन से पैरामीटर दर्ज किए गए हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ओ एम एस ऊर्ध्वाधर त्वरण रिकॉर्ड करता है, ओ एम एस पार्श्व त्वरण रिकॉर्ड करता है और ओ एम एस रिकॉर्ड सवारी सूचकांक, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा, उपरोक्त में से सभी।
टीवीयू की गणना कैसे की जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दोनों तरफ से ट्रेन इकाइयों की कुल संख्या और सड़क वाहन इकाइयों की संख्या का गुणनफल। इसका आंसर ए हो जाएगा। बीजी पर दो ब्रिज टिम्बर के बीच अधिकतम दूरी क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 510 एम एम, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। एल ए पी का अधिकतम संचय डैश दिन है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 300, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। एल एच ए पी प्रत्येक आधे वर्ष के लिए डैश दिनों की दर से अग्रिम ऋण है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 10 दिन, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। महिला रेलवे कर्मचारी के लिए मातृत्व अवकाश डैश दिनों के लिए योग्य है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा 135 दिनों के लिए, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। मेजर पेनल्टी चार्जशीट के लिए उपयोग किए जाने वाले मानक फॉर्म, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा एस एफ फाइव, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। ग्रेड के लोअर टाइम स्केल पर कमी एक डैश दंड है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मेजर, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। पूछताछ प्राधिकारी की नियुक्ति एक मानक प्रपत्र पर किया जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 7 पर, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। पुरुष रेलवे कर्मचारी के लिए पितृत्व अवकाश डैश दिन के लिए योग्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा 15 दिन, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। आशा करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर ले, जिससे ऐसे आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। धन्यवाद दोस्तों।